क्या आप जानते हैं कि 70% आपका शरीर जो है वो पानी से बना हुआ है? जी हाँ, इसीलिए हाइड्रेशन और मॉइस्चराइजेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और स्किन जो कि हमारे शरीर का लार्जेस्ट ऑर्गन है, इसको अंदर से भी हाइड्रेशन चाहिए और बाहर से भी मॉइस्चराइजेशन चाहिए। हाँ, नहाने की वजह से मॉइस्चराइजेशन मिलता है, लेकिन उसको हमारी स्किन ज़्यादा देर तक रिटेन नहीं कर पाती, इसीलिए हमें मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करना पड़ता है, है कि नहीं? तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ do it yourself summer special cream, जिसको आप अपने घर पर बहुत ही आसानी से प्रिपेयर करेंगे। इसके बेनिफिट्स जानने के बाद आप बोलेंगे कि भैया क्रीम नहीं, ये तो remedy ही है। जी हाँ, ये इतनी पोटेंट है। साइड इफेक्ट्स इल्ला एक भी नहीं। Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और बहुत पॉजिटिव है। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो देखिए बहुत ही सारे रीजन है इस चैनल से जुड़ने के, इसीलिए फॉर्मेलिटी कर दीजिए, नीचे जो लाल रंग का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद इत्मीनान से अपना रीजन ढूंढिए कि आप preity prerna से क्यों जुड़े हैं। आज के वीडियो में मैं अपने परिवार के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ एक बेहतरीन सी DIY summer cream, जिसको यूज करने के बाद जितनी खुश मैं हूं ना, I am hundred percent sure इससे कहीं ज्यादा खुश आप होने वाले हैं। इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं, इसके इतने सारे इतने सारे मतलब गुण जो मैं आपको बताने वाली हूँ ना, आप बोलेंगे कि भाई क्रीम क्यों बोल रहे हो प्रेरणा, आप इसको आप इसको ना remedy ही बोलो। And literally it is that potent. तो चलिए जानते हैं इसको प्रिपेयर कैसे करना है, क्या क्या इसका तरीका है लगाने का एंड एवरीथिंग। उसके बाद ही आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। अगड़म शगड़म करेंगे फिर ड्राई हो जाएगी, फिर बोलेंगे आपने तो ऐसा बताया ही नहीं था, आपने पूरा देखा ही नहीं था। इसीलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा to have the best of results for yourself. चलिए, तो सबसे पहली चीज जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है चंदन का लेप। देखिए, चंदन के लेप को अचीव करने के लिए दो तरीके हैं। अगर आपके पास चंदन की लकड़ी है तो जो पट्टा आता है, वो पत्थर जिसपे इसको घिसा जाता है, आप इसको अच्छे से घिस के गुलाब जल की मदद से और फिर ये लेप अचीव कर सकते हैं, विच इज बहुत इंपॉर्टेंट और काफ़ी मेहनत का टास्क है, क्योंकि आसानी से नहीं होता, आपको घिसना पड़ता है लकड़ी को अच्छे से ताकि वो सॉफ्ट सा लेप आपको मिल सके, जिसको अगर आप अपने चेहरे पर जस्ट डायरेक्टली भी लगा लेंगे ना, आप सारे फाउंडेशंस भूल जाएंगे, आप सारे कैलेमाइंस भूल जाएंगे, आपके pores इंस्टेंटली गायब हो जाएंगे, आपके जो ऑयल ग्लैंड्स होते हैं जो नॉर्मली गर्मियों के सीजन में बोरा जाते हैं और बहुत ज़्यादा ऑयल सिक्रीट करते हैं, वो टेम हो जाते हैं और आपकी स्किन फ्लॉलेस लगने लगती है। जी हाँ, ट्राई करके देख लीजिए। लेकिन अगर आप मेहनत नहीं कर सकते हैं तो यही लकड़ी पाउडर्ड फॉर्म में भी मार्केट में मिलती है, आप ये पाउडर लेकर आ सकते हैं। एक चम्मच पाउडर में आप दो चम्मच गुलाब जल मिला के अच्छे से और इसको भिगा कर रख सकते हैं। डन। चंदन के बारे में I need not tell you कि अगर पीस, काम, ट्रैंक्विलिटी की कोई खुशबू होती तो वो डेफिनेटली चंदन की ही होती। हमारे प्राचीन ग्रंथों में ये मेंशन किया हुआ है कि चंदन आपके मूड को अपलिफ्ट करने के लिए, आपकी स्किन को बेहतरीन बनाने के लिए एक बहुत ही अमेजिंग औषधि है।
जी हाँ, आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में। अगर आप इसकी तारीफें सुनना चाहते हैं कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज इसमें हैं, ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, ये किसी भी प्रकार का माइक्रो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंजाई है, सबको दूर रखता है स्किन से। ये आपकी स्किन पर किसी भी प्रकार का उटपटांग ग्रोथ होने ही नहीं देता। किसी भी प्रकार का, आप समझ सकते हैं कि पिंपल्स आ रहे हैं या एक्ने की कोई परेशानी हो रही है, सैंडलवुड ये चीज नहीं होने देगा अगर आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो। अगर आपको बुखार आ रहा है तो आप ठंडी पट्टी मत कीजिए, इसी लेप को लीजिए और अपने माथे पे लगा दीजिए। आप हैरान हो जाएंगे कि आपके बुखार को कंट्रोल करने के लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रामबाण है। जी हाँ, चंदन की तासीर बहुत ठंडी होती है, बहुत ठंडी। इनफैक्ट जब आप इस क्रीम को आज लगाएंगे ना तो आपको महसूस होगा कि ये बहुत ही कूलिंग सेंसेशन आपकी स्किन को दे रहा है और आपको बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग फील होगा। ऑब्वियसली इसकी खुशबू इतनी प्यारी है कि आप बोलेंगे कि भाई ये आपकी स्किन की एक बहुत ही हृदय भेदी परेशानी होती है जिसको सोराइसिस कहा जाता है, एक्जिमा कहा जाता है, ये उसको कंप्लीटली क्योर कर सकता है। अब आप समझ सकते हैं जो क्योर करने की क्षमता रखता है वो आपकी स्किन को कितना खूबसूरत बना सकता है। और ये आप एज अ remedy नहीं बल्कि रोजाना अपनी स्किन पर करने वाले हैं। तो सोचिए कितनी पोटेंट है ये remedy आपके लिए। आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार की रिंकल्स हैं, फाइन लाइंस हैं, आपके चेहरे पर स्कार है, कोई दाग धब्बा पड़ चुका है, उसको भी आप ग्रेजुअली इससे फिक्स कर सकते हैं। Sandalwood powder is nothing but magic for your skin, जिसका हम डेली इस्तेमाल करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच लेप तैयार किया है, बहुत मेहनत घिस घिस करके, और गुलाब जल की मदद से मैं उसको लेप बना रही थी। तो ये जो लेप मुझे मिला है ये गुलाब जल और सैंडलवुड पाउडर, अ, लकड़ी से मिला है। नहीं है तो आप पाउडर से अचीव कर लीजिए, कोई परेशानी नहीं है। सेकेंड इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है, इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। मैं कोशिश करूंगी इसका Scientific Name नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूं ताकि आप चेकआउट कर सकें, गूगल कर सकें कि आपके एरिया में इसे क्या कहा जाता है। Scientific name all over the world same ही होता है, लोकल नेम्स वेरी करते हैं। मेरे लोकल एरिया में इसको हरड़ कहा जाता है। बचपन से हमने इसको हेड़ा या हरड़ के नाम से जाना है, लेकिन एज I grew up मुझे पता चला इसके बहुत सारे नाम हैं। इसको Haritaki के नाम से भी आप जान सकते हैं। तो ये जो स्पाइस है, this is a spice जो कि एक हर्बल मेडिसिन का काम करती है और मेडिसिन की दुनिया में, आयुर्वेदिक मेडिसिन की दुनिया में इसको किंग ऑफ मेडिसिन का खिताब मिला हुआ है। क्यों? क्योंकि ये आपकी बॉडी से सारे के सारे टॉक्सिन्स को फ्लश आउट कर देता है। और मैंने आपको बताया है जब शरीर में कोई टॉक्सिन नहीं रहेगा तो आपकी स्किन अपने आप ही क्लीन हो जाएगी। तो हरड़ के अंदर वो पोटेंसी है, वो ताकत है कि ये आपकी स्किन को क्लीन कर सकता है by cleaning your body ultimately.
तो आपको इसका कंजम्पशन तो डेफिनेटली करना चाहिए, लेकिन इसके टॉपिकल एप्लीकेशन से आपके जो ओपन pores हैं वो क्योर हो जाते हैं। देखिए, चंदन लगाने की वजह से टेम्पररी आपके ओपन pores बंद हो जाते हैं तो आपको लगता है कि यू नो इट्स नाइस, लेकिन वो क्योर नहीं करता। Gradually maybe it helps you, लेकिन हरड़ का जो एप्लीकेशन है, हेड़ा का जो अगर आप लगाते हैं तो आपके ओपन pores का जो विजिबिलिटी है वो कम होने लगती है, क्योंकि आपकी स्किन टाइटन हो जाती है और ओपन pores की विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, प्रोवाइडेड आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल करें। हरड़ के बारे में आई नीड नॉट टेल, मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि इसको एंटी कैंसर कहा जाता है। अब आप समझ सकते हैं कैंसर एक क्रॉनिक डिजीज है और हरड़ उसको बीट करने की प्रॉपर्टी रखती है। तो समझिए कि ये कितना पोटेंट है। ये भी मैंने सेम चंदन की तरह ही अच्छे से घिसा है रोज वाटर के साथ ही, और एक चम्मच के बराबर ही मैंने इसका लेप निकाला है। यहाँ पर थोड़ा सा इसका जो कलर है वो डार्क नहीं लग रहा है, जहाँ हालांकि डार्क होना चाहिए क्योंकि पहले चंदन घिसा था इसीलिए चंदन उसमें थोड़ा सा मिल रहा है तो वो लाइट कर दे रहा है उसके शेड को। So don't worry about the shade. एक चम्मच आप हरड़ का जो ये लेप है वो भी आप इसी में ले लीजिए, अलग से मत लीजिए, उसी में ले लीजिए क्योंकि हमें अल्टीमेटली मिक्स ही करना है। अगर आपके पास स्पाइस एज अ हरड़ नहीं है तो आप इसका पाउडर ले सकते हैं। अगेन जैसे आपने चंदन को भिगाया था गुलाब जल में, ऐसे ही आप एक चम्मच हरड़ का पाउडर भी लेंगे और उसको भी दोनों को एक साथ गुलाब जल में मिक्स करके रख देंगे ताकि दोनों आपस में अच्छे से इन्फ्यूज हो जाएं। तो हमारी Summer Cream के दो दिग्गज इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेने के बाद अब आपको इंट्रोड्यूस करना है आपका तीसरा इंग्रेडिएंट, और जो कि है एलोवेरा जेल। देखिए, आप plant based aloe vera gel का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसको इस्तेमाल करने की वजह से एक तो आपकी क्रीम की शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी और नंबर टू आपका जो ये क्रीम है इसको आपको रेफ्रिजरेटर में ही स्टोर करना पड़ेगा, बाहर स्टोर नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपको एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल लेना है। अगर आपके एलोवेरा जेल की जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी पतली है तो आई वुड से कि आप थोड़ा सा कम लीजिए। I would say play with the ratio. Aloe vera gel आपको एग्जैक्टली इतना लेना है कि ये सब आपस में मिलके जेल कंसिस्टेंसी में आने चाहिए। Now you can absolutely play with the ratio कि कितना एलोवेरा जेल आप ऐड कर रहे हैं। थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिए। जब आपको लगे कि जेल की कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी और स्मूथ अचीव हो गई है, यू कैन एब्सोल्युटली स्टॉप. तीनों ही इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद आपकी DIY summer cream बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसको एक कंटेनर में ट्रांसफर कर लीजिए और आप इसको स्टोर कर सकते हैं रूम टेम्परेचर पर दो से तीन हफ्ते के लिए, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ा लें और आप इसको रूम टेम्परेचर पे ही रखना चाहते हैं तो आप एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल और two drops of essential oil इसमें ले सकते हैं। एसेंशियल ऑयल अगर आप सैंडलवुड ऑयल लेंगे तो सैंडलवुड की जो खुशबू है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगी। अगर आप कोई और एसेंशियल ऑयल लेते हैं तो सैंडलवुड की जो खुशबू है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी। तो आप डिसाइड कीजिए खुशबू या शेल्फ लाइफ, जो भी आपको चाहिए उस हिसाब से आप काम कर सकते हैं। And this is how you prepare your DIY summer cream.
इसके बाद बात करते हैं इसके एप्लीकेशन के बारे में। जैसे ही आप नहा कर बाहर आते हैं, आपकी स्किन पर एक बहुत ही अच्छा सा मॉइस्चर रहता है जो कि जल्दी से गायब भी हो जाता है। तो जब तक ये मॉइस्चर आपकी स्किन पर है, आप अपने चेहरे को अच्छे से टोन कर लीजिए। जो भी टोनर आप इस्तेमाल कर रहे हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर गुलाब जल का इस्तेमाल कर रही हूँ, which is amazing for your skin. अगर आपके चेहरे पर फिलहाल एक्टिव एक्नेज हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ये इसको इरिटेट नहीं करता है। आप अच्छे से every nook and corner of your face को अच्छे से यू नो डाल लीजिए, फेस पे, आईलिड्स, आई लैशेस, हर जगह। और इसके बाद आप इसको सुखाइए अच्छे से, मतलब ये आपकी स्किन पर चला जाना चाहिए, आपकी स्किन एक्टिवेट हो जानी चाहिए कि okay something is coming in. और उसके बाद आप इस क्रीम को लेंगे और आप इसको dot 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 all over your face and your neck और अच्छे से मसाज करते हुए इसको अपनी स्किन को खिला देंगे। जी हाँ, बहुत ही कम स्ट्रोक्स में आप देखेंगे कि ये क्रीम आपकी स्किन के अंदर चली गई है, आपकी स्किन ने लिटरली इसको खा लिया है। और एंड में आप अपनी स्किन को स्ट्रेच करते हुए जस्ट कंप्लीट द प्रोसेस, क्योंकि दैट्स व्हेन जैसा आप इसको स्ट्रेच करेंगे ना, आपकी स्किन वैसे ही रहेगी। जी हाँ, ये इतनी पावरफुल क्रीम है, तभी मैंने आपसे कहा कि, अ, बहुत सारे इसके अच्छे गुण भी हैं इस क्रीम में और अपीयरेंस जो आपको चाहिए वो भी मिल रही है। तो सोने पे सुहागा क्रीम हो गई है। मेरी स्किन में मैंने आज सनस्क्रीन तक नहीं लगाया है। The last thing I kept on my face was this cream only. और उसके बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा मॉइस्चराइजेशन है। मेरे ऑयल ग्लैंड्स अभी तक एक्टिवेट नहीं हुए हैं, जो कि नॉर्मली हो जाते हैं अगर सनस्क्रीन या मॉइस्चराइजेशन, अ, मैं ना करूँ तो। It's absolutely fine and I am happy about the result. For this DIY cream मैं आशा नहीं कर रही हूँ, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को ये क्रीम डेफिनेटली पसंद आएगी। तो आप इसको प्रिपेयर कीजिए अपने लिए, अपने परिवार के लिए, सब लोग इस्तेमाल कीजिए और सब लोग आके अपने फीडबैक नीचे लिखिए कि आपके लिए ये क्रीम कैसी रही। I am hundred percent sure you are going to be really happy. आपका पूरा परिवार खुश हो जाएगा कि वाह मम्मी क्या क्रीम बनाई है। एंड ऑब्वियसली आप खुश तो हम खुश। आप जो वापस आके यहाँ पर लिखते हैं अपने फीडबैक्स, बिलीव मी ये मेरा नहीं पूरे परिवार का कॉन्फिडेंस है। वो सभी नए लोग जो चैनल से जुड़ रहे हैं वो आपके रिजल्ट्स देखते हैं और उनके, उनसे वो इंस्पिरेशन लेते हैं कि वो भी अपने लिए ट्राई कर सके। So you are definitely doing a social cause by coming back और हम अपने फीडबैक्स यहाँ नीचे लिखते हैं। तो मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, पसंद आया है तो शेयर कीजिए और अपने सारे फ्रेंड्स को बताइए that there is somebody called Preity Prerna who is sharing all the wonderful things for you. मैं आप सभी से मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जीरो अंडा ऑयल। अभी तक ना यहाँ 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 मेरा बहुत ऑयल आ जाता है, बट इट्स गुड। वैसे पिंपल है, इट्स ओके।